हेलो फ्रेंड्स, आपका Gita's World में स्वागत है। और आज जो मैं रेसिपी बना रही हूँ वो है ankurit mung से। ankurit mung बहुत ही फ़ायदेमंद है, फाइबर से भरा हुआ है और हमारे पाचन के लिए भी सबसे अच्छा है, कब्ज़ को दूर करता है और ये बहुत ही अच्छा है। protein का तो हम vegetarian के लिए तो सबसे अच्छा स्रोत है protein का। इसके लिए मैंने क्या किया है कि मूंग लिया है, एक बाउल छोटी कटोरी मूंग लिया है, उसे रात भर भिंगा दिया है और सुबह धोकर अच्छे से ढक कर रख दिया था और अंकुरित हो गए हैं। ये देख लीजिए कितना अच्छा से अंकुर हो गया है, उसके सब निकल आए हैं, अंकुरित पूरी स्प्राउटेड हो गए हैं और ये बहुत ही अच्छी टेस्टी पूड़ी kachori बनकर तैयार होगी। और ये बहुत ही अच्छी, और आप इसको हफ्तों रख सकते हैं, वो ख़राब नहीं होगी। सबसे ज़रूरी तो ये है कि आप इसको बनाकर रख दीजिए और ये ख़राब नहीं होने वाली है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें आपको जितना बनाना है, मुझे थोड़ा ही बनाना है तो मैंने आधा ही लिया है। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से आप मिक्सर जार में उसे ले लीजिए और इसमें आप डालेंगे थोड़ा सा एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा। अदरक को हमने छील लिया अच्छे से धोकर और उसे टुकड़े में डाल दिया। यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज की मिर्च, हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए और बिना पानी डाले इसे हमें पीसना है। सबसे ज़रूरी चीज़ है कि इसमें हमें पानी नहीं डालना है, सूखा इसी तरह ही पीसना है। वो अंकुरित होती है, उसमें काफ़ी पानी होता है, इसलिए इसमें हमें ज़रूरत नहीं है पानी की। और यहाँ पर हम लेंगे लहसुन पाँच छः कलियाँ, उसे भी हम अच्छे से कूच लेंगे। आप चाहें तो साथ में मूंग के भी पीस सकते हैं। और ये है हमारे पास अजवाइन की एकदम फ्रेश पत्ती, इसे भी हम छोटा-छोटा चॉप करके यहाँ डाल देंगे। अगर आपके पास ये पत्ती नहीं है तो आप सूखी अजवाइन लीजिए, आधी चम्मच उसे हाथ से रगड़ कर इसमें डाल दीजिए। और ये स्मेल इसकी बहुत अच्छी आती है अजवाइन की। और अगर फ्रेश पत्ती है तो ज़रूर डालें, नहीं है तो आप सूखी भी डालें। अब यहाँ हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे हमने ये Coriander powder यानी धनिया पाउडर डाला है, साथ में Red chilli powder डाला है। Red chilli powder आप जो है स्वाद अनुसार डालें, क्यों ध्यान दीजिए कि हरी मिर्च भी डाला है हमने। थोड़ा सा हम यहाँ पे Garam masala डालेंगे और साथ में डाले हैं जीरा। और हम लेंगे यहाँ पे Dry mango powder यानी अमचूर पाउडर लेंगे थोड़ा सा खटास के लिए, और साथ में डालेंगे Kalonji यानी कि मंगरेला। और एक चम्मच हमने यहाँ पे White Til डाली है और स्वाद अनुसार नमक यानी कि आधी चम्मच से कम हमने नमक डाला है। अब सारी चीज़ों को मूंग के साथ हम अच्छे से मिक्स कर देंगे पहले। ये देखिए अच्छे से हमारी मूंग में सारे मसाले मिक्स हो गए हैं। अब यहाँ पर हम लेंगे गेहूँ का आटा।
गेहूँ का आटा हमें उतना ही लेना है जितना मूंग में खप जाएगा। मूंग जितने से हमें लोट जैसा बन जाएगा उतना ही यहाँ पे हमें गेहूँ का आटा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसका कोई नाप लेकर मैं नहीं बना रही हूँ, जितना जो चीज़ें खप जाएंगी उतना ही गेहूँ का आटा हम इसमें पड़ेगा। अब यहाँ पर हमने देसी घी ली है, तीन चम्मच भर के घी डाल देंगे। घी से मोयन अच्छे आते हैं इसलिए घी ही डालना चाहिए। अगर है तेल तो आप डाल दीजिए, पर हो सके तो घी से ही करिए। तीन चम्मच भरकर हमने घी लिया है। अब हम क्या करेंगे, घी और मूंग और गेहूं के आटे, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ में इसे बांधते जाएंगे ताकि ये हमारा डो के फॉर्म में बन जाए। और हम बहुत ज़रूरत होगी तो ही पानी का यूज़ करेंगे, वरना तो इसमें अगर बन जाए। ये हमने मिक्सर जार में जो गेहूँ मूंग को पीसा था ना, वही थोड़ा सा पानी धोकर जार को रख लिया था कि ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें डालेंगे। ये मुश्किल से एक चम्मच ही हमारा पानी यूज़ में आया होगा, बाकी सब पड़े थे। यानी कि पानी की बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऊपर से हम इसमें हल्का सा घी लगाकर इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट होने रख देंगे। अब ये इसे हम एक साइड में रख देते हैं। और ये देखिए हमारा टेन मिनट्स हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे, हाथ से इसकी छोटी-छोटी लोइयां बना लेंगे। हमें इसे kachori पूड़ी की साइज़ देना है तो जितनी बड़ी है बनानी है आप उस हिसाब से तोड़ें। हमें इस तरह से छोटी-छोटी बनानी है तो मैंने उसे लोई बना लिया है। अब हल्का सा चकले पर और रोलर पिन पे भी हम, यानी कि बेलने पे और चकले पे दोनों पे हल्का हल्का घी लगा देंगे और इससे हम इस तरह से हल्के हाथों से बेल लेंगे, पूड़ी का शेप दे देंगे इसे। आप चाहें तो यहाँ बीच में इसे अगर हफ्ते भर रखना है तो बीच में इसे छेद कर दीजिए और नहीं करना है तो पूड़ी के आकार का भी आप बेल लीजिए, ये भी आराम से चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होती है क्योंकि हमने पानी का यूज़ ही नहीं किया है इसमें, इसलिए बहुत आराम से चाह तो चल जाती है पूड़ी। और ये देखिए यहाँ पे हमने तेल गरम कर दिया, पहले हाँ गरम कर लेंगे, फिर इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखेंगे तेल को, फिर इसमें हम ये अपनी मूंग वाली kachori डाल देंगे और मीडियम से लो पर धीरे-धीरे हम इसे सेकेंगे क्योंकि इसे हमें कुरकुरी और करारी बनानी है, इसलिए हमें झटपट पूड़ी जैसा नहीं kachori जैसा धीरे-धीरे इसे तलना है। और ये देखिए एकदम आराम से मस्त से फूल जाती है, लुक्स हमें देखिए वाह कितनी अच्छी लग रही है। अब इसे हम छोले के साथ सर्व करें, आप इसे चाय के साथ यूं ही दीजिए, ये किसी भी तरह से खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। छोले की डिस्क्रिप्शन आपको पूरी रेसिपी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी लिंक्स। आप सभी लोग शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। वाह ये।